तो हमारी जो General Knowledge की सीरीज़ हम कंटिन्यू कर रहे थे फॉर ACC 131 and 132 की प्रिपरेशन के लिए, उसको कंटिन्यू करते हुए इस वीडियो सीरीज़ का आपके लिए हम पार्ट नाइन्थ लेके आए हैं। जिन कैंडिडेट्स ने पिछले वीडियो लेक्चर्स इस सीरीज़ के नहीं देखे हैं, I am requesting all of them के प्लीज़ कवर करिए, because इससे आपकी जीके जो आपका पोर्शन है उसमें काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी। ठीक है, so without wasting your time we will start from the question number 241। 240 questions हमने डिस्कस कर लिए हैं One Liners GK के। अब हम बात करेंगे यहाँ पे 241 नंबर क्वेश्चन की। ठीक है, तो यहाँ पे आ जाता है question, who where was the birth of Mughal emperor Akbar. तो जो अकबर थे, अ, मुगल एम्परर, इनका बर्थ कहाँ पे हुआ था? ठीक है, तो बर्थ की अगर हम बात करें, ये है इनका अमरकोट फोर्ट्रेस, अमरकोट जो किला था वहाँ पे हुआ था। और जो प्रेजेंट डे ये है सन-, सिंध प्रोविंस पाकिस्तान की जो है वहाँ पे ये आता है। ठीक है, उसके बाद में in which country, uh, 2024 T twenty world cup will be held. ये बेसिकली बाय मिस्टेक जो डेट्स हैं पुराने वाली हैं, मैं because आपको अपडेटेड वाला जो क्वेश्चन आ सकता है उसके रिगार्डिंग मैं बता रहा हूँ। तो अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो है यूएसए एंड जो कैरेबियन, अ, जो, अ, ये कैरेबियन कंट्रीज़ हैं वो होस्ट करेंगी इस बार का 2024 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। ठीक है, because current से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं इसलिए मैं आपको उस तरह से बना के बता रहा हूँ। ठीक है, उसके बाद में इन विच कंट्री, तो next question, in which country will be the football will, uh, in which country 2026 football world cup will be held. तो ये भी सेम क-, uh, जो है आपको यूएसए में देखने को मिलेगा। यूएसए, कनाडा, मैक्सिको, ये कंट्रीज मिलके होस्ट करेंगी। ठीक है, तो नेक्स्ट आ जाता है कॉमनवेल्थ गेम गेम्स, वो भी 2026 में होंगे नेक्स्ट वाले। तो ये कौन सी कंट्री होस्ट करेगी? तो कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 की ऑस्ट्रेलिया ही होस्ट करेगा। ठीक है, उसके बाद में जो क्रिकेट वर्ल्ड कप है उसके रिलेटेड अभी जो होगा वो मैंने आपको बता दिया। ठीक है, उसके बाद who chairs the joint sitting of two houses. जैसे कि हमारा पार्लियामेंट होता है उसमें दो हाउसेज होते हैं, lower house and upper house. तो उनको जो है वहाँ पे चेयर कौन करता है? तो स्पीकर ऑफ द हाउस जो होता है वो चेयर करते हैं वहाँ पे। ठीक है, फिर उसके बाद में आ जाता है who was the first, uh, Lok Sabha speaker of India. Most important question है, ACC exam में बहुत बार पूछा भी जा चुका है। जी वी मावलंकर, ये हमने बहुत बार पहले भी डिस्कस किया हुआ है प्रीवियस जो एग्जाम्स हुए हैं ACC के उनकी प्रेपरेशन में भी। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट आ जाता है under which article J and K was given the special status. तो आर्टिकल 35 ए और आर्टिकल 370, ये जो दो आर्टिकल्स थे इनके द्वारा स्पेशल स्टेटस दिया गया था। अब क्वेश्चन आपको इस तरह से भी आ सकता है कि on which date article 370 was abrogated, तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। मैं आपको हिंट दे देता हूँ, अगस्त के महीने में हुआ था ये। उसके बाद में who decides a bill is a bill और नॉट, तो जब भी कोई लोकसभा में मतलब, अ, बिल पेश करा जाता है तो वो डिसाइड ये करा जाता है स्पीकर के द्वारा, because basically he is presiding there, ठीक है। उसके बाद which is the world's largest continent, तो सबसे बड़ा वर्ल्ड का कॉन्टिनेंट कौन सा है? ये है एशिया कॉन्टिनेंट। और इसकी ट्रिक मैं आपको बता दूँ, रशिया जो कि दुनिया की सबसे बड़ी कंट्री है, तो एशिया के पास रशिया है, इसीलिए ये सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है, ठीक है। उसके साथ में आप सबके लिए एक बहुत बढ़िया न्यूज़ है कि हर बार हम जो क्विज़ सेशन होते थे आपकी ACC एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के, उनकी तैयारी एक महीना पहले हम करवाते थे, बट अभी आपके एग्ज़ाम के लिए कम से कम ढाई महीने हैं, तो अभी से ही हमने क्विज़ जो है स्टार्ट कर दिया है। मिशन अपना ACC 131 and 132 start कर दिया है, जिसमें हम डेली बेसिस पे आपको क्विज़ प्रिपरेशन करवाएँगे रोज़ रात 10 बजे, because mostly service candidate free होते हैं। On ACC Telegram channel आपको क्विज़ अलग-अलग ACC के सब्जेक्ट्स पे देखने को मिलेगा, जो कि आपका अफसर बनने का सपना जो है उसे पूरा करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। आप खुद सोचिए, जब डेली बेसिस पे आप क्विज़ में पार्टिसिपेट करेंगे, जब तक आपका एग्ज़ाम आएगा तो आपको कितना ज़्यादा एक्सपीरियंस हो जाएगा, किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, किस तरह से क्वेश्चंस को टैकल करना है, क्वेश्चन को कौन से सब्जेक्ट में हमारा जो है ज़्यादा हमें प्रॉब्लम देखने को आ रही है, मिल, मिल रही है, कौन से सब्जेक्ट पे मुझे ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। तो अभी के अभी अपना टेलीग्राम ओपन करें और जाएँ वहाँ पे, अ, टेलीग्राम के ऊपर सर्च करें ACC Deffence Academy और ज्वाइन कर लें ACC Deffence Academy का टेलीग्राम चैनल और अपनी तैयारी जोरों और शोरों से स्टार्ट करिए। या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आप जा सकते हैं, वहाँ पे भी ACC Deffence Academy का टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको प्रोवाइडेड है, वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट आ जाता है क्वेश्चन हमारा, Hyderabad is situated on which river. तो हैदराबाद जो है ये मूसी रिवर के, अ, जो है, अ, यहाँ इसके बैंक पे सिचुएटेड है। और एक चीज़ और मैं बता दूँ, आप मोस्टली देखना जो भी बड़ी सिटीज़ होती हैं ना, उनके आसपास कोई ना कोई वाटर बॉडी ज़रूर होती है, ठीक है, because पानी से ही सारी चीज़ें शुरू होती हैं। तो मूसी रिवर जो है ये एक डेक्कन प्लेटियो की बहुत जानी मानी रिवर है, ठीक है। और उसके बाद में इस रिवर में जो आ, मतलब हैदराबाद में आपको देखने को मिलेगी ये रिवर, इसका जो मूसी रिवर है यहाँ पे बहुत ज़्यादा इसके टूरिज़्म के लिए भी फेमस है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट आ जाता है, what who is the world's largest producer of silver. तो सिल्वर चांदी का सबसे ज़्यादा जो है लार्जेस्ट प्रोड्यूसर इस पूरे वर्ल्ड में कौन है? मैक्सिको कंट्री, जो कि नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में पाई जाती है, ठीक है। उसके बाद में according to the area which is the smallest country in the world, तो वेटिकन सिटी जो कि यूरोपियन कॉन्टिनेंट में ये स्मॉलेस्ट कंट्री में है इस वर्ल्ड की। और इवन कि ये हमने कल की क्विज में भी, परसों की क्विज जो थी टेलीग्राम चैनल पे, उसमें भी सर ने ये क्वेश्चन दिया हुआ था, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, which two, uh, two seas connect the Suez Canal. Suez Canal बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है because यहाँ से ट्रेड बहुत ज़्यादा होता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन एसीसी में पूछा भी जाता है। तो Mediterranean Sea and Red Sea, ये जो दो सी है ना, इनको मिलाती है स्विस कैनाल। बेसिकली जैसे दो समुंदर हैं उसके बीच, मतलब दो टापू हैं उसके बीच में थोड़ा सा पानी का ये एरिया है। एक बार आपने देखा होगा एक शिप भी फंस गई थी स्विस कैनाल में, ये चीज़ है। यहाँ मेडिटेरेनियन सी मान लो, यहाँ रेड सी मान लो, इस तरह से होता है, ठीक है। तो कौन कनेक्ट करता है? स्विस कैनाल। कैनाल मतलब नहर, नहर बाय the way छोटी नहीं है, बहुत बड़ी है ये, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, which of the two ocean combines the Panama Canal. तो ये पनामा कैनाल जो है ना, ये लिंक करता है Pacific Ocean and North Atlantic Ocean को, ठीक है। प्रशांत महासागर जो कि विश्व का सबसे बड़ा महासागर है, ये हमें आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट आ जाता है question, what is the capital of India's federal territory Dada Dadra and Nagar Haveli. तो दादरा एंड नगर हवेली की जो कैपिटल है ये सिलवासा है इसकी कैपिटल, ठीक है। और इसमें काफ़ी ज़्यादा आपको इंडस्ट्रीज़ वगैरह भी जो है देखने को मिलेगी, जिससे काफ़ी ज़्यादा टैक्सेशन वगैरह भी वहाँ पे सरकार को आता है, ठीक है। उसके बाद में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंड मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है एसीसी एंट्री के लिए, which what is the largest state of India in terms of area. तो सबसे ज़्यादा, सबसे बड़ी state in terms of area कौन सी है? राजस्थान है। और आप सबके लिए होम असाइनमेंट ये है कि सबसे छोटा एरिया कौन सी स्टेट का है इंडिया में। देखते हैं कितने कैंडिडेट्स को पता है, ठीक है।
Earth Day is celebrated on which date? ये आ गया हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमेशा अर्थ डे सेलिब्रेट करा जाता है 22 अप्रैल को, ठीक है। और ये बेसिकली क्या इसके मैसेज क्या दिया जाता है कि एक मतलब पोल्यूशन फ्री, डिफॉरेस्टेशन फ्री हमारा अर्थ, एक सुंदर अर्थ जो है उसको मेंटेन करा जाए जिस पे हम लिविंग बीइंग अच्छे से रहें, ठीक है। Which state is called as the valley of flowers? तो कौन सी स्टेट का जो है जिसे वैली ऑफ फ्लावर्स कहा जाता है? ये है उत्तराखंड, उत्तराखंड स्टेट, ठीक है। चमोली और पिथौड़ पिथौरागढ़ की जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उत्तराखंड में, यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्लावर्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, which is the capital of newly built country Southern Sudan? तो बाय the way अब ये न्यूली बिल्ड नहीं है, काफ़ी टाइम हो गया इसको भी, 12-13 साल हो गए हैं। तो जूबा इसकी कैपिटल है। और साथ में मैं बता दूं, जो भी कैंडिडेट्स चाहते हैं कि या आपको अपने पीडीएफ नोट्स या स्टडी मटेरियल अपने एड्रेस पे चाहिए जिससे कि आप अपनी बढ़िया तैयारी करें कर सकें अपनी यूनिट पे, तो हमें व्हाट्सएप करें 8120745966 पे, हम आपको स्टडी मटेरियल भी आपको प्रोवाइड करवा देंगे आपके यूनिट के एड्रेस पे या घर के एड्रेस पे। बिल्कुल भी चिंता करने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो इस नंबर पे हमें व्हाट्सएप करें 8120745966 पे। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, who is the chairman of planning commission? तो प्लानिंग कमीशन को बाय the way अब नीति आयोग के नाम से जाना जाता है 2015 से, ठीक है। और इसके जो चेयरमैन होते हैं, एक्स ऑफिशियो चेयरमैन आप बोल सकते हैं, ये होते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, ठीक है। Who was the author of Mir Akbari? तो ये किताब जो थी मिरर अकबरी, इसके ऑथर जो थे अबुल फजल थे, ठीक है, अबुल फजल। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, which sport is associated with the Hopman Cup? Most important है बिकॉज स्पोर्ट्स एंड कप से रिलेटेड क्वेश्चंस मिलते हैं, बहुत बार जीके सेक्शन में आते हैं। तो होपमैन कप जो है ये एक इंटरनेशनल टूर्नामेंट होता है जो कि टेनिस टूर्नामेंट से रिलेटेड है, ठीक है। उसके बाद में who is known as the who is known by the name of Deshbandhu? तो ये चितरंजन दास जी इस नाम से जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many tillas are there in Ashoka Chakra? तो टोटल 24 स्पोक्स हैं, टिल्ला या स्पोक्स भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। जैसे जैसे ऐसे इस तरह से होते हैं ना अशोक चक्र, जो कि हमारे आ, इंडिया के फ्लैग में है, ठीक है, ये चीज़ है। नेक्स्ट आ जाता है, Which was the first movie in India? तो पहली मूवी कौन सी थी? राजा हरिश्चंद्र थी पहली मूवी इंडिया में। और मैं आपके नॉलेज के लिए बता दूं 1913 में ये फर्स्ट बॉम्बे में मेड इन इंडिया मूवी थी, ठीक है। उसके बाद में what is the smallest bone या फिर which is the smallest bone in human beings? तो मैं आपको बता दूं स्टेपी होती है सबसे स्मॉलेस्ट बोन, अ, जो है ह्यूमन बॉडी में, ठीक है, और ये आपको कान के आसपास देखने को मिलेगी। Which is the, uh, biggest bone in human being? तो ये होती है फर्मर, ठीक है, और ये बेसिकली आपको देखने को मिलेगी थाई बोन में, टांगों में देखने को मिलेगी। How many muscles are there in the human body? तो ह्यूमन बॉडी में अराउंड आपको 600 प्लस मसल्स देखने को मिलेंगे। एग्जैक्ट अगर फिगर की बात करें तो 639 मिलेंगे आपको देखने को। उसके बाद आर बी सीज, इसका आ जाता है what is the life span of red blood cells? तो जो आर बी सीज होते हैं ये इनका जो लाइफ स्पैन होता है एवरेज मैं बता रहा हूँ 120 दिनों का लाइफ स्पैन होता है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने बताया अभी आपके लिए नया बैच ACC 131 और 132 कैंडिडेट्स के लिए स्टार्ट हो रहा है, जिसमें आपको हम फुल फ्लेज्ड प्रिपरेशन स्टार्टिंग से करवाएंगे, ठीक है। जैसे ही आप कोर्स ज्वाइन करेंगे आपको फुल पीडीएफ नोट्स मिलेंगे न्यू पैटर्न के, जिसमें हम आपको full theory, MCQs and one liners देंगे और साथ ही साथ आपको सारे सब्जेक्ट्स भी आपके कवर होंगे। उसके साथ में जैसे कि सारी चीज़ें आपको नोट से समझ नहीं आती तो इसलिए पीडीएफ नोट्स के साथ में आपको रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स भी प्रोवाइड करेंगे हम। वो जो वीडियो लेक्चर्स होते हैं you can watch them any time and साथ ही साथ आपकी Daily Live Classes रोज़ रात में 9 बजे से 11 बजे चलेंगी, because mostly service candidates night में फ्री होते हैं, ठीक है। और वीकली आपके मॉक टेस्ट होंगे जो भी आपको पढ़ाया जाएगा, पर्सनल क्लासेस होंगी जो भी हमारे कैंडिडेट्स जिनको, आ, मतलब समझने में दिक्कत आ रही होगी। तो ये अभी आप अगर अभी वीकेंड में कोर्स ज्वाइन करते हैं तो वीकेंड थर्ट फोर्टी का कूपन कोड अगर आप लगाएंगे तो सीधा सीधा 40% का डिस्काउंट आपको आज सैटरडे और संडे को मिल जाएगा। नॉर्मली तो 30% है बट 40% का मैं आपको बता रहा हूँ, ये आपको प्राइवेट कूपन कोड टाइप में प्रोवाइड कर रहा हूँ। आप वीकेंड 40 कूपन कोड लगाइए, 40% एक्स्ट्रा डिस्काउंट पाइए और जितने में हम आपको पूरा कोर्स करवा देंगे ज्वाइन वहाँ में, उतने में आपको कहीं भी ACC के नोट्स भी नहीं मिलेंगे। तो एक सब्सक्रिप्शन आपको लेना है।
कोई और किताब, कोई स्टडी मटेरियल आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। गारंटीड आपको टॉप 500 की रैंकिंग में हम लेके आएंगे। तो अभी के अभी हमें व्हाट्सएप करें 8120745966 पे, हम आपको पूरा गाइड करेंगे, पर्सनल काउंसलिंग आपका करेंगे। और या फिर डायरेक्टली ACC Deffence Academy की एप्लीकेशन डाउनलोड करिए प्ले स्टोर से, वहाँ पे कोर्सेज सेक्शन में जाके ACC 131 new batch या ACC 132 new batch आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस तरह के hand written notes, PDF notes आपको मिलेंगे, क्लासेस आपकी शुरू हो जाएंगी। और ये मैं आपको दोबारा अनाउंसमेंट कर दूं, ये सब चीज़ें आपके लिए हम कर रहे हैं, तो क्विज़ पक्का ज्वाइन करिएगा। आज रात 10 बजे मिलते हैं ACC Deffence Academy Telegram channel पे, जो कि आपका अफसर बनने का सपना साकार करने में दिन और रात आपके टीचर्स लगे हैं। Thank you so much for watching the video. इस सीरीज़ को अगर आप पसंद करते हैं, वीडियो को लाइक करें एंड कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगती है जीके की जो हमने ये सीरीज़ स्टार्ट करी है। Thank you so much and जय हिंद टू ऑल फ्यूचर ऑफिसर।